मेरा आप सभी को सादर प्रणाम। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Thailand Open 2023 की, जिसके आज के दिन खेले गए राउंड ऑफ 32 और उन्हीं के Results लेकर हम आप सभी के साथ जुड़ चुके हैं। तो आज के दिन भारतीय प्लेयर्स के काफ़ी सारे मुकाबले रहे, जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे मेंस सिंगल्स की, जहां लक्ष्य Sen का मुकाबला था चाइनीज ताइपे के प्लेयर के खिलाफ और ये मुकाबला तीन सेट्स तक गया, लेकिन आखिर में बाजी मारी Sen ने और इसी के साथ वो प्री क्वार्टर्स में पहुंच गए हैं। उन्होंने अपने ओपोनेंट को 21-23, 21-15, 21-15 से बीट किया और अब राउंड ऑफ 16 में उनका मुकाबला रहने वाला है चाइनीज प्लेयर ली शीफंग के खिलाफ। अगले मुकाबले की बात की जाए जहां पर Kiran George हमें नजर आए इस टूर्नामेंट के थर्ड सीड और world number nine Chinese player Shi Yuqi के खिलाफ और काफी ही ट्रिमेंडस परफॉर्मेंस के साथ Kiran George ने अपना मुकाबला जीत लिया है। जी हाँ, उन्होंने अपने ओपोनेंट को स्ट्रेट सेट्स में बीट करते हुए प्री क्वार्टर्स में जगह बनाई और उन्होंने अपने मुकाबले को 21-18, 22-20 से जीता और अब नेक्स्ट राउंड में उनका मुकाबला चाइनीज प्लेयर होंग यांग के खिलाफ रहेगा। इन दोनों प्लेयर्स के अलावा मेंस सिंगल्स में बाकी मुकाबलों में भारत को हार का सामना करना पड़ा, जिसमें प्रियांशु राजावत मलेशियन प्लेयर के खिलाफ स्ट्रेट सेट्स में हार गए उन्नीस इक्कीस, दस इक्कीस से। वहीं किडम्बी श्रीकांत को भी हार का सामना करना पड़ा। उनका मुकाबला था चाइनीज प्लेयर के खिलाफ, तीन सेट्स तक ये मुकाबला जरूर गया, लेकिन श्रीकांत इस मैच को नहीं जीत पाए और यहीं से ही बाहर हो गए। वो अपने मुकाबले को आठ इक्कीस, इक्कीस सोलह, चौदह इक्कीस से हार गए। वहीं समीर वर्मा डेनिश प्लेयर के खिलाफ पंद्रह इक्कीस, पंद्रह इक्कीस से हार कर बाहर हो गए। वहीं साई प्रणीत फ्रेंच प्लेयर पोपोव के खिलाफ हार गए, उन्होंने अपना मुकाबला चौदह इक्कीस, सोलह इक्कीस से गंवाया। आखिरी मैच की बात करते हैं, वो रहा मिथुन मंजुनाथ का, जिनका मैच था थाईलैंड के प्लेयर विदित्सान के खिलाफ। तीन सेट्स तक ये मुकाबला गया, लेकिन मिथुन भी अपना मैच नहीं जीत पाए और वो इस मुकाबले को इक्कीस सत्रह, आठ इक्कीस, पंद्रह इक्कीस से हार कर बाहर हो गए हैं। अब बात करते हैं विमेंस सिंगल्स की, जहां पर देखने को मिले तीन मुकाबले। सबसे पहले साइना नेहवाल कैनेडियन प्लेयर के खिलाफ नजर आई और उन्होंने काफी आराम से ये मुकाबला अपने नाम कर लिया। वो इस मैच को इक्कीस तेरह, इक्कीस सात से जीत कर प्री क्वार्टर्स में पहुंच गई है, जहां पर अब उनका मुकाबला रहेगा चाइनीज प्लेयर हे बिंग जियाओ के खिलाफ। वहीं दूसरी ओर अश्मिता चलिहा का मुकाबला था इंडियन प्लेयर मालविका बंसोद के खिलाफ और उन्होंने इस मुकाबले को इक्कीस सत्रह, इक्कीस चौदह से जीतकर प्री क्वार्टर्स में जगह बनाई, जहां पे उनका मुकाबला रहेगा स्पेनियार्ड कैरोलिना मरीन के खिलाफ। वहीं तीसरे मुकाबले में हमें काफी सरप्राइज हुआ क्योंकि पीवी सिंधु का मुकाबला जहां कैनेडियन प्लेयर मिशेल ली के खिलाफ था, वो अपने इस मैच को हार कर यहीं से ही यानी कि Thailand Open के पहले राउंड से ही बाहर हो गई।
पीवी अपने इस मैच को 8 21 21 18 18 21 से हार गई है, जो कि काफ़ी सरप्राइजिंग रहा और जिसकी मेरे ख्याल से किसी ने उम्मीद नहीं की होगी। लेकिन काफ़ी ही ये अपसेटिंग मोमेंट ज़रूर था इंडियन जो इंडियन फैंस थे उनके लिए, पीवी के जो फैंस थे। हम उम्मीद करते हैं कि पीवी जल्द ही स्ट्रॉन्ग कमबैक करती हुई हमें नजर आएंगी अपकमिंग टूर्नामेंट्स में। मेन डबल्स में हमें चिराग और सात्विक की जोड़ी खेलती हुई नजर आई डेनिश प्लेयर के खिलाफ, जहां पर तीन सेट तक गए इस मुकाबले में इंडियन प्लेयर ने बाजी मारी और वो इस मुकाबले को 21-13, 18, 21, 21, 17 से जीत गए हैं। आखिरी मैच की बात करते हैं, वो रहा विमेंस डबल्स का, जहां पर शिखा और अश्विनी की जोड़ी नजर आई कोरियन पेयर के खिलाफ और यहां पर इंडियन पेयर को स्ट्रेट सेट्स में हार का सामना करना पड़ा और वो इस मुकाबले को 11, 21, 6, 21 से हार कर यहीं से ही बाहर हो गए। तो ये थे आज के दिन के हुए सभी मैचेस के Results आप सभी के लिए। बाकी अब आने वाले दिनों में देखते हैं कि बाकी इंडियन शटलर्स कैसा परफॉर्म करते हैं। उम्मीद करेंगे कि अच्छे परफॉर्मेंस और मैक्सिमम नंबर ऑफ विंस ही हमें देखने को मिले। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी स्पोर्ट्स रिलेटेड अपडेट जाने के लिए चैनल के साथ जरूर जुड़े रहें, उसको जरूर सब्सक्राइब कर दें। So thank you for watching the video.